हेलो फ्रेंड वेलकम टू माई चैनल आस्तिन का डिजाइन बनाने के लिए दो इंच ओड़ा हमने दो कलर का लंबा सा कपड़ा लिया है दोनों कपड़े को ज्वाइंट करके इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे अब हमें धागे को कट करना है और कपड़े को सीधा करके हमें ऐसे फोल्ड करना है ऐसे फोल्ड करके हम किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे सिलाई चलाते समय इस बात का ध्यान रखना है किनारे की साइड में हमारा हलका साथ दूसरे कलर का कपड़ा दिखना चाहिए तो ये देखिए इस तरीके से हमने कपड़े की उपर सिलाई चला ली है अब हम साड़े 3 इंच की लंबाई नाप कर कपड़े को कट कर लेंगे same side का हमें ऐसी 6 कपड़े की cutting कर लेनी है अब हम इसे दोनों side से ऐसे fold करके किनारे की side में सिलाई चला लेंगे बिल्कूल इसी तरीके से सारे कपड़े को fold करके हमें this design को तयार कर लेना है तो ये देखिए हमने this design को तयार कर लिया है अब हमें half gold shape में बक्रम को ऐसे cut करके कपड़े पे चिपका देना है इसकी लंबाई 2 इंच है और चोड़ाई 2 इंच है एक और दूसरे color का कपड़ा लेंगे उस कपड़े पे हमें बक्रम वाले कपड़े को ऐसे joint करके सिलाई चलानी है जिस shape में हमारा बक्रम का design है बिलकुल उसी shape में सिलाई चलाकर किनारे की side से extra कपड़े को cut कर लेंगे अब हम इसे fold करके सीधा करेंगे डिजाइन को सीधा करने के बाद हम इसे इस्तरी कर लेंगे तो ये देखिए हमने design को इस्तरी कर लिया है अब हम इसे ऐसे फोल्ड करके किनारे की साइड में सिलाई चलाकर डिजाइन को सीधा कर लेंगे डिजाइन के नोखेले से पाट को प्रॉपर सेप में पेन की सहायता से हम इजली ऐसे सीधा कर लेंगे सेम साइज का हमें ऐसे छे डिजाइन बनाकर तयार कर लेनी है अब हम एक लंबा सा कपड़ा लेंगे कपड़े की लंबाई और चोड़ाई कितनी है ये नाप लेते हैं लंबाई हमने 12 इंच ली है और इसकी चोड़ाई साड़े 3 इंच है कपड़े के पीछे हमने बक्रम को चिपकाया है अब ये देखिए कपड़े के बीच में हम डिजाइन को ऐसे लगाएंगे और इसके उपर सिलाई चला लेंगे दो-दो डिजाइन को ऐसे ज्वाइंट करके हमें सिलाई चलानी है अब हम धागे को cut करेंगे और ये देखिए अब इस design के नीचे हमें फिर से design को ऐसे लगाना है दो-दो design को joint करके ऐसे लगाएंगे और इसके उपर सिलाई चला लेंगे तो ये देखिए हमने इस line को complete कर लिया है इस line को complete करने के बाद अब जो हमारा दूसरा वाला ये वाला design है इसे हम यहाँ पर लगाएंगे और किनारे की side में सिलाई चला लेंगे डिजाईन के एक side में इस design को लगाने के बाद बिल्कुल इसी तरीके से design के दूसरे side में भी हमें डिजाइन को ऐसे लगा कर किनारे की side में सिलाई चला लेनी है तो ये देखें फ्रेंड हमारी ये line कम्प्लीट हो चली है यहाँ से धागी को cut करेंगे और किनारे की side से extra design को ऐसे cut कर लेना है extra design की cutting करने के बाद अब हमें design में market वाले button को लगाना है तो मार्केट जैसा बटन घर पे बनाने के लिए हमने सट का बटन लिया है सट के बटन को हम कपड़े में ऐसे फोल्ड करके धागी की मदद से कपड़े को अच्छे से लॉग कर लेंगे अब हम यहां से एश्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे सुई धागा के मदद से डिजाइन को हम यहां पर अच्छे से जॉइंट करके बीच में बटन को ऐसे लगा देंगे यह देखिए यहां पर लगाना है सारे डिजाइन में इसी तरीके से हम बटन लगा लेंगे अब हमें डिजाइन के लंबाई के बराबर आस्तिन का कपड़ा लेना है आस्तिन की चौड़ाई हमने एक साइड से 6 इंच दो पॉइंट ली है अब हम बीच में से कपड़े को दो भागों में कट कर लेंगे आस्तिन के कपड़े को बीच में से दो भागों में कट करने के बाद अब हमें एक लंबा सा कपड़ा लेना है कपड़े की चोड़ाई हमने एक इंच ली है इसे ऐसे फोल्ड करके यहां पर लगाएंगे और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे यहां से धागे को और एश्ट्रा कपड़े को कट करेंगे अब हमें कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करके उपर के साइड से एक बराबर में सीधी सिलाई चलानी है सिलाई चलाते समय इस बात का ध्यान रखे किनारे के साइड में हमारा हलका सा दूसरे कलर का कपड़ा दिखना चाहिए अब हम यहां से धागे को कट कर लेंगे बिल्कुल इसी तरीके से आस्तिन के दूसरे टुकडे में भी हमें ऐसी पतली पाइपीन बना कर तयार कर लेनी है तो ये देखिए फ्रेंड हमने दोनों टुकडों में पतली पाइपिन बना ली है डिजाइन के किनारे के साइड में हम आस्तिन के कपड़े को ऐसे लगाएंगे और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे डिजाइन के एक साइड में आस्तिन के कपड़े को ज्वाइंट करने के बाद बिल्कुल इसी तरीके से हम दूसरे साइड में भी ज्वाइंट कर लेंगे दोनों साइड में ज्वाइंट करने के बाद अब हम दो इंच दो पॉइंट चोड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे कपड़े को हमें यहां पर ऐसे लगाना है और इसके किनारे के साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला देनी है यहां से धागे को और एस्ट्रा कपड़े को कट करेंगे अब हमें कपड़े को सीधा करके ऐसे फोल्ड करना है यह देखिए ऐसे फोल्ड करके एक बराबर में सीधी सिलाई चलाएंगे कपड़े को फोल्ड करते समय इस बात का ध्यान रखें फोल्ड किया हुआ कपड़ा एक साइज में होना चाहिए कहीं चोड़ा और कहीं पतला नहीं होना चाहिए यहां से धागे को और एश्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे इसी के साथ हमारा ये डिजाइन बनके कम्प्लीट हो गया है आपको ये डिजाइन कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताईएगा थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो